हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ bholi और cook with bholi में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो बताइए कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। तो आज हम गाजर की एक बहुत ही नई और अच्छी रेसिपी बनाने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर 500 ग्राम गाजर। इसे मैंने अच्छे से धो लिया है और अब इसे हम छील लेंगे और बारीक बारीक इसे हम कट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं काटना है। इस तरह से आप इसे गोल गोल काट लीजिए। तो देखिए सारे गाजर को मैंने काट लिया है। और अब यहाँ पर एक कढ़ाई में हम पानी चढ़ाएंगे। तो पानी हमें इतना चढ़ाना है कि जितना भी हमने गाजर लिया है वो अच्छे से डूब जाए इसमें। बस इतना ही पानी डालना है हमें। अब इसे ढक करके लगभग 10 मिनट के लिए हम पका लेंगे। तो देखिए गाजर अच्छे से पक चुकी है 10 मिनट के बाद में। ये देखिए परफेक्ट, बहुत ही अच्छे से पक चुकी है गाजर। तो अब हम इसे एक स्ट्रेनर में निकाल लेंगे इस तरह से और ठंडे पानी में डाल करके इसे हम धो लेंगे। इससे क्या होगा कि ये ठंडी भी ठंडी भी हो जाएगी जल्दी से और ये ओवर cook भी नहीं होंगी। तो अब इसे एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसका हमें फाइन पेस्ट बनाना है। तो गाजर पीस चुकी है। अब इसमें मैंने 4 से 5 चम्मच अरारोट का पाउडर डाला है। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे हटा भी सकते हैं। अब इसमें 1 कटोरी गेहूं का आटा डालेंगे और इसे धीरे-धीरे से मिक्स करते जाएंगे। 1 चम्मच यहाँ पर मैंने नमक डाला है, या स्वाद अनुसार डाल सकते हैं आप। तो थोड़ा-थोड़ा करके हमें यहाँ पर गेहूं का आटा यूज़ करना है। जितना हमें लगते लगेगा उतना हम डालते जाएंगे इसमें। तो लगभग यहाँ पर मुझे 2 कटोरी गेहूं का आटा लग चुका है। और ये देखिए सॉफ्ट सा डो मैंने तैयार कर लिया है इसका। अब इसमें से हम छोटे-छोटे आटे के टुकड़े उठाते जाएंगे और इस तरह से राउंड करेंगे और एक छोटी वाली उंगली में तेल लगा करके इसे इस तरह से बीच में छेद कर देंगे। और ये बहुत ही अच्छी सी डिज़ाइन बन करके आ गई है देखिए। और आप चाहें तो वो बॉटल में तेल लगा करके इसका मशरूम वाला डिज़ाइन भी बना सकते हैं। तो आज मैंने इसे इस तरह से बनाया है। ये बहुत ही आसानी से बन जाती है और कोई भी झंझट नहीं है इसे बनाने में। तो हल्का सा तेल लगा लीजिए हाथ में और इस तरह से आप बना लीजिए। ये देखिए बहुत सारे मैंने बना करके तैयार कर लिए हैं इसे। अब एक कढ़ाई में हम वापस से पानी चढ़ाएंगे और जैसे ही पानी में उबाल आ जाए, हमने इसमें जो बना करके रखा है गाजर का पास्ता, वो एक एक करके हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से उबलने देंगे। तो लगभग 8 से 10 मिनट के लिए हम इसे उबलने देंगे, या तब तक जब तक कि इसमें जो हमने पास्ता बना करके डाला है वो ऊपर ना आ जाए। तो देखिए अब ये ऊपर आने लगी है, इसका मतलब ये अच्छे से पक चुकी है। अगर आप अच्छे से नहीं पकाएंगे तो ये बाद में खाने में दांत में चिपकेगी। तो इसे अच्छे से पका लीजिए। तो देखिए अच्छे से पक चुकी है। अब गैस को हम बंद कर देते हैं अब हम इसे एक छन्नी में निकाल लेंगे और ठंडे पानी में इसे डाल देंगे। इससे ये जल्दी से ठंडी हो जाएगी और ओवर cook भी नहीं होंगी। तो ठंडी हो चुकी है, वापस से हम इसे छान लेते हैं और इसे साइड में रख देते हैं। यहाँ पर एक प्याज लेंगे और प्याज को इस तरह से बड़े बड़े टुकड़ों में हमें काट करके लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर शिमला मिर्च और जो भी सब्ज़ी आप डालना चाहें यहाँ पर डाल सकते हैं। मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बना करके दिखा रही हूँ क्योंकि हर किसी के पास में सारी सब्जियाँ हमेशा अवेलेबल नहीं होती है। और एक कटोरी में अब हम दो चम्मच रेड चिली सॉस और तीन चम्मच टमाटर सॉस, एक चम्मच सोया सॉस है। अगर आपके पास विनेगर है तो यहीं पे विनेगर भी मिक्स कर लीजिए इसमें। अब इसे साइड में रख देते हैं। और गाजर का पानी हमने जो बचा करके रखा था ना उबाल करके, उसे फेंकना नहीं था। इसमें लगभग दो चम्मच हमने कॉर्नफ्लोर डाला है और इसे मिक्स कर लेंगे और इसे भी साइड में रख देंगे। अब एक कढ़ाई में एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे और सबसे पहले इसमें हम कटी हुई प्याज डाल देंगे और कंटिन्यू चलाते जाएँगे। तो इस तरह से ये प्याज जो है वो खुल जाती है इसमें। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप यहाँ पर लहसुन बारीक काट करके भी डाल सकते हैं या ग्रेट करके लहसुन और अदरक को। दो मिनट के लिए इसे भून लेंगे हाई फ्लेम पर। इसका जैसे ही इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए, हम इसमें जो सॉस मिक्स करके रखे हैं उसे डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल करके इसे वापस से डाल देंगे। अब जो हमने कॉर्नफ्लोर घोल करके रखा था उसे भी इसी में डाल देंगे। तो एक बार मिक्स मिक्स कर लीजिए अच्छे से आप इसे और चम्मच चलाते जाइए और ये कॉर्नफ्लोर वाला घोल डाल दीजिए। सॉस मिक्स करने के बाद इसमें हमने जो पास्ता बना करके रखा है उसे भी डाल देंगे। एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर है यहाँ पर। स्वाद अनुसार नमक या आधा छोटा चम्मच नमक। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये गाढ़ा लग रहा है तो आप थोड़ा सा पानी यहाँ पर डाल सकते हैं और आधा नींबू का रस डाल रही हूँ मैं यहाँ पर। तो आज मेरे पास विनेगर नहीं है तो मैंने यहाँ पर आधा नींबू का रस डाला है। और सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद में ये देखिए फटाफट से गैस को बंद कर देते हैं और इसे सर्व करते हैं। तो बहुत ही टेस्टी हमारी गाजर की पास्ता तैयार है और ये खाने में कोई नुकसान भी नहीं है क्योंकि हमने इसे गेहूँ के आटे से बनाया है।
तो आप भी इंजॉय कीजिए और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आपको लग रहा है कि ये गेहूं के आटे से बना है और इसमें कच्चा सा टेस्ट आएगा गेहूं के आटे का, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ही अच्छी रेसिपी बनकर तैयार होगी आपकी। आप बिल्कुल टेंशन ना लीजिए इस बात का। तो अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।